वाड़ी शहर ट्रांसपोर्ट हब होने से यहाँ पार्किंग की समस्या भारी मात्रा पर है। कई सालों से वाड़ी के नागरिक इस समस्या को लेकर जूझ रहे हैं। यह समस्या कब हल होगी, यह प्रश्न नागरिक कर रहे हैं। वाड़ी ट्रांसपोर्ट में राज्य से लेकर देश भर से माल लाया जाता व भेजा जाता है। ट्रांसपोर्ट शहर में होने से यातायात बढ़ गया। पार्किंग की जगह नहीं होने से अमरावती राजमार्ग के दोनों साइड सैकड़ों वाहनों की पार्किंग लगी रहती है, जिसके कारण दुर्घटनाओं की संभावना बढ़ रही है। Dattawadi, Khadgaon T point, MIDC T point, control वाड़ी में भारी मात्रा में भारी वाहनों का आवागमन होता है। खड़गांव टी पॉइंट पर हमेशा जाम लगा रहता है। जाम के कारण पेशेंट लेकर आने वाले एंबुलेंस को भी जाम में फंसना पड़ता है। ट्रांसपोर्ट के कारण आते शहर में भारी वाहन वाड़ी शहर ट्रांसपोर्ट हब है। देश से यहाँ बड़े पैमाने पर ट्रांसपोर्टरों में माल का आवागमन होता है। आने वाले वाहनों पर पुलिस का नियंत्रण नहीं होने से शहर में रोजाना करीबन हजार वाहन सड़कों पर ही खड़े रहते हैं। पुलिस विभाग ने पत्र देने पर भी नप गंभीर नहीं दिखाई दे रहे हैं। दस नंबर नाका से लेकर आठवां मील से लेकर राजमार्ग की दोनों साइड भारी वाहनों की कतारें लगी रहती है। वाड़ी में दस चौक है, लेकिन पुलिस केवल एक ही चौक पर होती है। वाड़ी अमरावती राजमार्ग पर बसा शहर है। भारी मात्रा पर यातायात दिन भर रहता है। शहर में करीबन दस चौक है, जिसमें आठवां मील, नवनीत नगर, भारत अपार्टमेंट चौक, पुलिस स्टेशन चौक, दत्तवाड़ी चौक, Patel wine shop corner, Khadgaon road turning, MIDC T point, Katol bypass, control वाड़ी, दस नंबर नाका चौक है। लेकिन इन चौक पर दिन भर एक भी पुलिस नहीं दिखाई देता, केवल एमआईडीसी चौक पर ही पुलिस रहती है। शहर में वाड़ी विदर्भ का बड़ा ट्रांसपोर्ट हब है, लेकिन यहाँ पर आने वाले भारी वाहनों के लिए पार्किंग हब नहीं होने से सड़कों पर ही वाहनों को पार्क किया जा रहा है। पार्किंग हब की बनाने की मांग की गई। पार्किंग की निर्मित की गई तो वाड़ी शहर की यातायात समस्या छूट जाएगी। एमआईडीसी यातायात विभाग ने केवल सड़सठ यातायात पुलिसकर्मी व पाँच अधिकारी तीन पुलिस स्टेशन का क्षेत्र संभाल रहे हैं। करीबन 35 किलोमीटर का क्षेत्र संभाल रहे हैं। पुलिस के कमी के चलते यातायात संभालने के लिए पुलिस को भारी मेहनत करनी पड़ रही है। वाड़ी से सौरभ पाटिल, INBCN news, nagpur.